हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Market Gyan में। आज के इस वीडियो में बात करेंगे IRFC के बारे में। बेसिकली यहाँ पे अगर आप देखोगे तो मैं आपके लिए रिपोर्ट्स लेकर आया हूँ जिसमें डायरेक्टली बात की गई है कि आखिर अब यहाँ से IRFC में क्या करना चाहिए, और जो राय निकल के आई है वो काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव है, पहले से बता रहा हूँ। और यहाँ पे एक बहुत बड़े टारगेट IRFC के लिए निकल के आ रहे हैं। साथ के साथ Rvnl के लिए भी बहुत ही ज़्यादा पॉजिटिव माहौल बनते हुए नज़र आने वाला है आने वाले टाइम में, वो भी हम डिस्कशन करेंगे। तो वीडियो को एंड तक आप जरूर देखिए, सारी चीज़ें आपको अच्छे से समझ में आएगी। चैनल पे अगर आप फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे, काम की लगे तो एक लाइक जरूर करिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों का शेयर भी करिएगा। अब सबसे पहले आज के दिन का माहौल अगर हम यहाँ पे देखते हैं IRFC का, तो आप यहाँ पे देखो थोड़ा सा नेगेटिव माहौल जरूर देखने को मिला। लगभग 0.48% की गिरावट के साथ शेयर 73 पर क्लोज होते हुए नजर आया। 73.90 का इसने हाई बनाया था और 73.15 पर आज के दिन की इसकी जो क्लोजिंग है वो देखने को मिल रही है। आ, मैं आपको डायरेक्टली अब जो रिपोर्ट्स आ रही है ना उस पर लेकर चलता हूँ। सबसे पहले जो एक रिपोर्ट निकल के आई है जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ वो ये है। आप यहाँ पे देखो, Narayana IRFC five star business finance buy sell और होल्ड, यानी कि कुछ ऐसे स्टॉक्स हैं जिन पर ये जो पर्टिकुलर रिपोर्ट है वो निकल के आ रही है जिसमें IRFC का भी नाम शामिल है। अब यहाँ पे अगर आप देखोगे तो पहला जैसे ये जो मैंने अपनी कंपनी बताई, बहुत सारे लोगों ने इसके बारे में नहीं सुना होगा, लेकिन बहुत सारे लोगों के पास इसके स्टॉक्स भी होंगे। तो वहीं अगर हम यहाँ पे देखें तो इस पर भी कुछ रिकमेंडेशन है वो मैंने आपके सामने रख दी है। बाय ऑन डिप वाली स्ट्रेटजी इसके बारे में भी बताई है और लगभग 1200 से लेके 1250 रुपये तक का टारगेट आने वाले टाइम में बताए गए हैं। लेकिन हम बात करेंगे अब यहाँ पे कि आखिर IRFC का क्या सीन बनता है। तो IRFC में आप यहाँ पे देखो कुछ पॉइंट्स बताए गए हैं, काफ़ी इंटरेस्टिंग पॉइंट है, काफ़ी अच्छे से सुनिए, आपको सारी चीज़ें अच्छे से समझ में आएंगी। यहाँ पे आप देखो overall structure is bullish in medium to long term, यानी कि यहाँ पे एनालिस्ट का मानना है कि जो ओवरऑल माहौल बन रहा है वो बुलिश बन रहा है मीडियम से लेके लॉन्ग टर्म, यानी कि आने वाले तीन महीने से लेके सालों का अगर हम सिनेरियो देखते हैं तो डेफिनेटली बुलिश ही बन रहा है। Stock is in process to make a flag kind of formation, यानी कि अगर हम टेक्निकल स्पेसिफिकेशंस के बारे में बात करें तो यहाँ पे कुछ फ्लैग काइंड ऑफ फॉर्मेशन बनते हुए नजर आने वाली है। जो ब्रेकआउट है वो 82 के लेवल से आपको देखने को मिलेगा। जो बड़ी रैली हम लोग एक्सपेक्ट कर रहे हैं, जो सोच रहे हैं कि सौ रुपये के टारगेट कब अचीव होंगे, शेयर एक बड़ा टारगेट कब दिखाएगा, तो वो 82 के लेवल के बाद आपको देखने को मिलेगा। नेक्स्ट टारगेट हायर साइड पे अगर हम देखते हैं तो 98 से लेके 105 का टारगेट निकल के आता है। अठानवे रुपये से लेके एक सौ पाँच रुपये तक के टारगेट जो है IRFC के निकल के आ रहे हैं। और यहाँ से सलाह दी गई है उन लोगों को जो यहाँ पे थोड़ा सा पैनिक सिचुएशन में आ जाते हैं, तो उन लोगों को सलाह दी गई है कि आप बासठ रुपये सिक्सटी टू रुपीज़ का स्टॉप लॉस मेंटेन करके चलें, सो that अगर यहाँ से कुछ ऐसे सिनेरियोज बन जाते हैं जो IRCTC में हुए थे, तो वैसा अगर कुछ माहौल बनता है तो आपके पास जो है वो लॉस कम से कम हो। ठीक है, तो ये काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग पॉइंट है जिसमें टेक्निकल पर भी बात की गई है, अभी के हिसाब की भी बात की गई है और यहाँ से मीडियम से लॉन्ग टर्म के हिसाब की बात की गई है, और ये भी बताया है कि आखिर ये जो ब्रेकआउट है जो हम लोग काफ़ी टाइम से वेट कर रहे हैं कि कब शेयर एक बड़ा ही छलांग दिखाएगा, तो वो भी यहाँ पे लेवल बता दिए 82 की और 98 से लेके 105 के टारगेट आपको बता दिए। बात यहाँ पे IRCTC की हुई थी, तो जल्दी से मैं आपको एक चीज़ बता देता हूँ कि कल है 17 नवंबर और कल यहाँ पे मिलने वाला है IRCTC में आपको डिविडेंड, यानी कि इस बार जो डिविडेंड अनाउंस हुआ था उसकी एक्स डेट जो थी वो 17 नवंबर की थी। तो कल के दिन आपको IRCTC जो है वो आपको डिविडेंड देने वाला है। और ये आप सभी को पता ही होगा कि जिस दिन डिविडेंड जो एक्स डेट होती है जिस भी शेयर की डिविडेंड की, उसमें मोस्टली क्या होता है कि गिरावट देखने को मिल जाती है। तो डेफिनेटली कल चांसेस हैं कि IRCTC में आपको जो है वो थोड़ा सा नेगेटिव साइड मूवमेंट देखने को मिल जाए। ठीक है, तो कल यहाँ पे आपको डिविडेंड मिलने वाला है। IRFC का मैंने आपको टारगेट बताया, स्टॉप लॉस बताया और ये भी बताया कि जो बड़ा मोमेंटम हम लोग एक्सपेक्ट करके चल रहे हैं वो कब देखने को मिल सकता है। अब बात करें अगर हम यहाँ पे RVNL के बारे में, तो RVNL में आज बड़ी गिरावट देखने को मिली इन कंपैरिजन टू IRFC, यानी कि जहाँ IRFC में एक परसेंट के आसपास की भी गिरावट नहीं थी, यहाँ पे 1.18% की गिरावट थी। शेयर जो है एक सौ अट्ठावन रुपये के आसपास क्लोजिंग देते हुए नजर आया। आ, इसने आज के दिन का जो हाई बनाया था वो लगभग 160 के आसपास बनाया था और ओपन भी उसी लेवल के आसपास हुआ था, लेकिन अपने लोअर लेवल पर ही अगर आप यहाँ पे देखो तो शेयर की क्लोजिंग देखने को मिल रही है। लेकिन अब एक चीज़ इस पर्टिकुलर स्टॉक में जो हमेशा से मैं आपको बताते हुए नज़र आया हूँ वो ये है कि चाहे इस शेयर में गिरावट हो या फिर इस शेयर में बहुत बड़ी तेज़ी भी हो, इसको ऑर्डर मिलने बंद नहीं होते। वो डेफिनेटली सारी चीज़ें कंसीडर करी जाती हैं ओवरऑल कंपनी को लेकर, ना कि उसके शेयर प्राइस को लेकर। तो यहाँ पे जो एक बारी फिर से इनको बहुत बड़ा ऑर्डर मिला है, लगभग 311 करोड़ का ऑर्डर मिला है सेंट्रल रेलवे से। और अब जो यहाँ पे ऑर्डर बुक पहुँच गई है RVNL की वो है सत्तर हज़ार करोड़, सेवेंटी थाउजेंड करोड़ की ऑर्डर बुक हो चुकी है।
और ऐसा नहीं है कि केवल इसका बिजनेस ही बढ़ रहा है, बाकी कुछ नहीं हो रहा। आप यहाँ पे देखो तो 745% के रिटर्न्स भी दिए हैं, यानी कि RVNL एक ऐसा स्टॉक है जिसने हर बेसिस में परफॉर्मेंस बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन किया है, चाहे आप रिटर्न्स के मामले में देख लो या फिर आप ऑर्डर बुक के बारे में मामले में देखो। मैंने जो सुजलॉन की वीडियो बनाई थी उसमें मैंने आपको तीन चीज़ों के बारे में बताया था कि अगर आप एनालिसिस भी करते हो किसी भी स्टॉक की, ये तीन पॉइंट्स आपके बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाले हैं। कभी भी कोई स्टॉक के बारे में आपको अगर पता करना है तो सबसे पहले आप उसका अर्निंग रिकॉर्ड्स देखो। ऐसा नहीं है कि एक दो क्वार्टर के अर्निंग रिकॉर्ड्स देख लिया, आपको प्रीवियस कुछ सालों के एटलीस्ट तीन साल का तो आप रिकॉर्ड देखो ही देखो कि तीन साल में कैसा परफॉर्मेंस रहा है। फिर हम यहाँ पे देखते हैं कि कंपनी का ओवरऑल बिजनेस कैसा है, ऑर्डर बुक कैसी है, आने वाले टाइम में बिजनेस चलेगा भी या फिर नहीं चलेगा। तो दूसरा पॉइंट आपको ये देखना चाहिए। तीसरा पॉइंट जो है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि उस कंपनी के बारे में मार्केट में सेंटीमेंट्स कैसे बने हुए हैं। तो ये तीन पॉइंट्स अगर आपने चेक कर लिए तो डेफिनेटली मेरे ख्याल से एक अच्छी जगह पे इन्वेस्टमेंट आप डेफिनेटली कर पाओगे। तो यहाँ पे जो मैंने आपको ऑर्डर बताया लगभग 311 करोड़ का सेंट्रल रेलवे से मिला है, जिसमें चार नंबर टनल्स जिसकी लेंथ करीबन 1.6 किलोमीटर होने वाली है, उसका कंस्ट्रक्शन का काम है। साथ के साथ कंस्ट्रक्शन ऑफ इंपॉर्टेंट ब्रिजेस है, मेजर ब्रिजेस है, माइनर ब्रिजेस हैं। और यहाँ पे अपने आप को अगर आप यहाँ पे देखते हो तो supply of stone ballast, track linking, side drain retaining और यहाँ पे ऐसे ही कुछ काम जो है वो इस ऑर्डर में देखने को मिल रहे हैं। ठीक है, तो ये है कहानी RVNL की। IRFC के बारे में मैंने आपको बता दिया। IRCTC का डिविडेंड आपको कल देखने को मिलेगा। फिलहाल वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करिएगा, चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट करो तो सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। धन्यवाद।